जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। आपके अपने चैनल में आप सभी का welcome है, बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, इसी बीच जो है Jharkhand Sahayak Aacharya बहाली को लेकर एक अपडेट है जो आपके समक्ष मैं रखूंगा। साथ ही साथ बहुत सारे भावी शिक्षकगण के कमेंट बॉक्स में जो है फ्रीक्वेंट बेसिस पर कंटिन्यूसली जो है इस बात के लेकर पूछे जा रहे हैं कि सर क्या परीक्षा सहायक आचार्य की 12 जनवरी को हो जाएगी? अभी तक जेएसएससी ने परीक्षा स्थगित नोटिस जारी नहीं किया, तो क्या कुछ रहने वाली है, क्या होने वाली है आगे का? क्या CTET पास वाले को फॉर्म भरने का मौका मिलेगा तो कब मिलेगा, इसकी क्या डेट रहने वाली है, फॉर्म रीओपन फिर से कब होनी है, और साथ ही साथ जो है एनआईओएस से जो डीएलएड किए हुए हैं उनको, उनके साथ उनको क्या इस भर्ती में शामिल होने का मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो इन सभी पॉइंट पर जो है आज की वीडियो में चर्चा रहेगी। तो पूरे वीडियो को अंत तक वॉच कीजिएगा, ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली है आप सभी के लिए। तो चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम विजिट किए होंगे दोस्तों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की पल पल की अपडेट आप तक मिलती रहे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको जो यहाँ पे परीक्षा स्थगित नोटिस अभी तक जेएसएससी ने जारी नहीं की है, तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? क्या फिर 12 जनवरी जो टेंटेटिव डेट रखा गया है जो आपका सहायक आचार्य परीक्षा का लेकर, तो क्या इसी तिथि में परीक्षा हो जाएगी? तो सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें हाई को हाई कोर्ट के ऑर्डर कॉपी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो CTET को तो झारखंड शिक्षक बहाली में प्रक्रिया में जो है शामिल होने का यहाँ पे मौका मिल चुका है, लेकिन अभी तक जेएसएससी इस चीज़ को लेकर अभी तक जो है नोटिस नहीं जारी की है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये नोटिस आपका जारी नहीं हो सकता। ये नोटिस आपका कभी भी, मैं भी आपको जो है जनवरी, जनवरी के फर्स्ट वीक तक नोटिस जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि ये जेएसएससी के लिए कोई नया काम नहीं है। वो हमेशा एक ही चीज़ बताती रहती है जेएसएससी कि नोटिस कोई स्थगित वगैरह करना रहता है तो वो एक ही वर्ड रिपीट करती है, अपरिहार्य कारणों से परीक्षा स्थिति जो है, तिथि जो है स्थगित कर की, की, की जाती है। तो उनके लिए कोई नया नहीं रहेगा, वो कभी भी नोटिस को रिलीज़ कर सकती है। और हाई कोर्ट का ये जजमेंट है, मेरा और आपका जजमेंट नहीं है, तो हाई कोर्ट हम और आपसे बढ़कर है, तो इस बात को आपको मानना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा। उन्होंने अगर इस ऑर्डर कॉपी में ऑर्डर दिया है तो ज़रूर CTET को यह VALID करना होगा और इन लोगों को फिर से मौका देना होगा। तो इसके लिए हम डेट अगर बता दें कि परीक्षा स्थगित नोटिस जो है आपका बहुत ही जल्द हो सके तो यहाँ पे जो है फाइव जनवरी तक जो है आपका यहाँ पे नोटिस आपका रिलीज़ कर दी जाएगी, बहुत मोस्ट प्रोबेबली है ये। साथ ही साथ अगर बात करें कि CTET पास वाले को मौका मिलेगा फॉर्म भरने का तो कब मिलेगा, यानी आपका जो है फॉर्म रीओपन कब से होगी। तो जैसे ही नोटिस सबसे पहले रिलीज़ होती है, नोटिस रिलीज होगी, उसके साथ ही साथ जो है आपको फॉर्म भरने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम को भी जल्द से कंडक्ट कराना है, बहाली प्रक्रिया कंप्लीट करनी है। तो विद इन आपको जो है twenty days, twenty one days का जो है के लिए आपका जो है विंडो यहाँ पर ओपन होगी। तो जनवरी में ही देखिए मिड जनवरी तक जो है आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है जारी कर दी जाएगी फॉर्म को फिर से रीओपन होने के लिए। तो फॉर्म फिर से आप फिल कर सकते हैं मिड जनवरी के आसपास आपकी नोटिस यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली आने के चांसेस हैं। वहीं बात करें अगर एनआईओएस वाले कैंडिडेट जो, जो इस भर्ती में शामिल होना चाहते हैं तो उनके लिए क्या अपडेट है, तो एनआईओएस से जो डीएलएड किए हुए हैं उनके लिए बात यह है कि डीएलएड एनआईओएस VALID वही, वही कैंडिडेट होंगे, मतलब उसी भर्ती में वो शामिल हो पाएंगे, वही लोग हो पाएंगे जो पहले से शिक्षक में कार्यरत हैं, यानी पहले से जो शिक्षक शिक्षण, शिक्षण दे रहे हैं, यानी शिक्षक पहले से ऑलरेडी वो हैं, वही एनआईओएस से अगर डीएलएड किए हैं तो वैलिड है। अदरवाइज जो आम कैंडिडेट है, नॉर्मल कैंडिडेट है और वो अगर एनआईओएस से डीएलएड किए हैं तो वो वैलिड नहीं है। लेकिन आप अगर कार्यरत हैं, शिक्षक हैं, तो ही आप एनआईओएस से डीएलएड किए हैं तो आपकी यहाँ पे कैंडिडेचर आपको मिलेगा, यानी फॉर्म भरने को मौका मिलेगा। तो ये था दोस्तों आज की आवश्यक सूचना, क्योंकि ये इस सारे पॉइंट पर जो है फ्रीक्वेंट बेसिस पर कमेंट्स पूछे, पूछे जा रहे थे और इनकी क्वेरी रहती थी दो, दोस्तों की। तो आज I hope so कि आप लोगों की यहाँ पे डाउट क्लियर हो गया होगा। तो बिल्कुल प्रिपरेशन पे बने रहें, आप लोगों का यहाँ पे सबको मौका मिलेगा और बहुत ही जल्द जो है इसका अपडेट जेएसएससी देने वाली है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा दोस्तों। Thanks for watching.